हेलो दोस्तों, मैं अभी हूँ दरभंगा रेलवे स्टेशन पर और जा रहा हूँ अभी Adipurush movie देखने। तो चलिए मेरे साथ में अभी रास्ता में आ गया हूँ और यह है कर्पूरी चौक। इधर से हम लोग डीएमसीएच की तरफ इधर मुड़ेंगे और सिनेमा हॉल के लिए पहुँचेंगे। और मैं अभी सिनेमा हॉल पहुँचने वाला हूँ और ये पहुँच गया। ये आरवी प्लेस, इसमें एक ही हॉल में मतलब एक ही बिल्डिंग में दो सिनेमा हॉल है, एक साहिल और एक है रजनीश। और सबसे पहले हनुमान जी से मिल लेते हैं गेट पे। और यहाँ पर जो आने वाली मूवी है उसका पोस्टर सब लगा है, ट्रांसफॉर्मर और रानी की प्रेम कहानी। साहिल में टू डी दिखाता है और रजनीश में थ्री डी और Adipurush लग रहा अभी लगा हुआ है, उसका बड़ा पोस्टर है। और ये है इसका मेन बिल्डिंग। ये देखिए यहाँ पर साहिल जो लिखा है इसमें टू डी दिखाया जाएगा और Rajnish Cineplex में थ्री डी दिखाया जाएगा। तो मैंने तो ऑनलाइन टिकट ले रखा है और कुछ मीडिया वाले हैं जो रिएक्शन लेने आए हैं। और मैं पहली बार थ्री डी मूवी देखूँगा और मुझे इसका चश्मा मिल गया, ये है थ्री डी चश्मा। तो कैसा दिखता है चलिए देखते हैं। मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ थ्री डी मूवी देखने के लिए। पहली बार मैं मैं थ्री डी में मूवी देखूँगा। तो चलिए देखते हैं कैसा दिखता है। ये मूवी स्टार्ट हो गया है और ये थ्री डी चश्मा दिखा रहा हूँ मैं आपको। और ये है टू डी स्क्रीन और थ्री डी देखिए चश्मा से कैसा दिखता है। वैसे तो इसमें सही से दिख नहीं पा रहा है, लेकिन टू डी थ्री डी में अंतर है। टू डी में सिर्फ आपको पिक्चर दिखेगा स्क्रीन पे और जैसा चिपका हुआ दिखेगा, लेकिन थ्री डी चश्मा जैसे आप लगाइएगा थ्री डी स्क्रीन में तो बैकग्राउंड थोड़ा पीछे चला जाता है और जो उसमें लोग होते हैं, जो एक्शन दिखता है वो आगे आ जाता है। तो टू डी थ्री डी में अंतर है। आप थ्री डी देखिएगा तो टू डी फिर बाद में देखने का मन नहीं करेगा। और ये अभी इंटरवल हो गया है, अभी हम लोग बाहर जा रहे हैं। और अच्छा एक्सपीरियंस था अभी तक का, उतना ज़्यादा तो अच्छा नहीं लगा मूवी, लेकिन ठीक ठाक था। अभी मैं आ गया हूँ।
और फिर से अभी मूवी स्टार्ट होगी इंटरवल के बाद और ये मूवी स्टार्ट हो चुकी है। और मैं अच्छा एक्सपीरियंस कर पा रहा हूँ थ्री डी में, क्योंकि मैं पहली बार देखा हूँ थ्री डी और मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड था। थ्री डी मूवी देखने के लिए बहुत ही ज़्यादा मैं एक्साइटेड था। तो अच्छा लग रहा है मुझे देखने में, तो अब थ्री डी में ही देखूँगा। और मूवी फर्स्ट हाफ सही था, सेकेंड हाफ में मुझको कुछ उतना अच्छा नहीं लग रहा। अब लास्ट की तरफ भी मूवी आ गया है, अब अंत मतलब ये लास्ट ही है मूवी का, लेकिन कुछ ज़्यादा एक्सपीरियंस अच्छा नहीं रहा। आप मेरे चेहरे से पता कर सकते हैं कि मुझे कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं लगा है मूवी, बस ठीक ठाक था, फीलिंग नहीं कनेक्ट हो पाया मेरा उतना। तो इसका मैं रिव्यू लाऊंगा अपने चैनल पर, आप लोग ज़रूर देखिएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।